तो इस क्वेश्चन पे समझते हैं what is primitive types. तो primitive Types का मतलब है जो हमारे पास प्राइमरी टाइप्स है। तो हम primitive Types को हम बोल सकते हैं it is also called as primary types. ये हमारी प्राइमरी टाइप्स भी है। प्राइमरी टाइप्स का मतलब हमारे पास ये है जो सी या सी प्लस प्लस, क्योंकि जावा इसी से इंस्पायर्ड हुआ है, तो जो सी और सी प्लस प्लस के डेटा टाइप से इंस्पायर्ड है, जो वहीं से आए हैं, राइट। तो जो वहाँ से इंस्पायर्ड है हम उन्हें बोल रहे हैं। साथ में हम इसे बोलते हैं it is also called as value type. हम इसको वैल्यू टाइप भी बोलते हैं क्योंकि वैल्यू स्टोर करने के लिए। जैसे कि मैंने अगर यहाँ बोला इंटीजर ए इक्वल्स टू हंड्रेड, इसके पास ए नाम से एक वेरिएबल है, तो मैंने ऐसा लिखा integer a equals to hundred, it means a के पास हंड्रेड है, राइट। ए के पास हंड्रेड है और hundred is what, it's a value. ये इसके पास क्या पड़ी है, एक वैल्यू है। तो मैं अगर a equal to a plus one कर दूं तो हंड्रेड प्लस वन होके वन हंड्रेड वन बन जाएगा और यहाँ मेरे पास वन हंड्रेड वन वैल्यू दिखनी शुरू हो जाएगी। That's why it is called value type because it store a value. तो इसके पास अपनी एक वैल्यू होती है जो स्टोर कर सकता है। तो Primitive Types ने बोला कि मैंने इसे फर्दर कैटेगराइज कर रखा है प्रिमिटिव टाइप को। कैटेगराइज कैसे? वो कहता है कि मेरे पास एक इसी के अंदर जो कैटेगरी है वो है नॉन डेसिमल वैल्यूज। मतलब मैं इसके अंदर नॉन डेसिमल वैल्यूज रख सकता हूँ। अगर मैं इसके अंदर वैल्यू रख रहा हूँ तो किस किस टाइप की वैल्यू रख सकता हूँ, तो नॉन डेसिमल रख सकता हूँ। नॉन डेसिमल का मतलब क्या है? देखो, नॉन डेसिमल का मतलब है कि सपोज अगर मुझे स्टोर करना है बाइट x equals to ten, तो जैसे मैं लिखा byte x equals to ten, इसका मतलब मैं इसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन स्टोर कर रहा हूँ उसकी एक रेंज होगी, क्योंकि बाइट जो है वो एक रिजर्व वर्ड है और उसकी एक रेंज होगी, वो कितना रेंज का डेटा स्टोर करेगा। So it will going to store one byte of data. तो एक बाइट तक का डेटा वो प्रिजर्व करके आ सकता है। एक बाइट का जो हमारे लिए एसेंस है यहाँ पर वो है कि one byte is equal to eight bit, और बिट्स है तो उसका जो बेस है हमारे पास, जो उसका बेस क्रिएट होता है विच इज टू, वो टू हमारे पास क्रिएट है बेस, क्योंकि जीरो या वन ही हम इसके अंदर स्टोर कर रहे हैं। तो बोलता है एट बिट में से वन बिट मेरे पास होती है साइन को रखने के लिए, यानी कि प्लस और माइनस को स्टोर करने के लिए। इसके बाद जो बाकी बची that is the seven bit, जो रेंज को स्टोर करने के लिए, जो मेरे पास रेंज होगी वैल्यू की उस, उसके लिए। तो हमारे पास एक फॉर्मूला बनता है which is called minus two raise to our range. तो seven is what, it is a range. तो minus two raise to our seven to two raise to power seven minus one.
तो अगर हम minus two raise to seven को ओपन करते हैं, it is minus one twenty eight to one twenty seven. This is the range जिस रेंज ऑफ वैल्यू को प्रिजर्व करेगा। तो बाइट की रेंज है one byte of data and it can store minus one twenty eight to one twenty seven तक की वैल्यू मैं इसके अंदर स्टोर कर सकता हूँ। अगर मेरे पास वैल्यू इससे ज़्यादा बड़ी होगी तो बाइट इसे प्रिजर्व नहीं करके आ पाएगा, यानी कि मैं इसमें अगर वन ट्वेंटी एट स्टोर करने की कोशिश करूँ नहीं करके आ पाएगा। तो इसे एक बार क्रॉस चेक करते हैं। तो सपोज मैंने यहाँ जाकर एक और बाइट बनाया, बाइट वाई, और यहाँ जाकर देखो मैं लिखता हूँ वन ट्वेंटी सेवन, परफेक्ट है यहाँ तक स्टोर करने के लिए। लेकिन मैंने यहाँ जाकर लिखा बाइट जेड और यहाँ लिखा वन ट्वेंटी एट, तो it will give you an error. तो इसने मुझे एरर दे दिया। इससे समझ में आ गया, इट इज़ टेलिंग यू कि ये बोल रहा है कि ये इंट बन गया मेरे लिए, it is not treated as a byte, ये बाइट की तरह ट्रीट नहीं होगा। तो यहाँ पर इसने एरर दे दिया। अब अगर मैं इस एरर पे भी बाइट लिख दूँ यहाँ पर, राइट, तो मैंने इसे एक्सप्लिसिटली कास्ट करने की कोशिश कर दी, तो क्या करेगा, वन ट्वेंटी एट इसके पास आ ही नहीं सकता, तो ये वापस घूम जाएगा पीछे वाली रेंज में ही। So it will be going, ये यहाँ से जाकर पहुँच जाएगा इस रेंज पे, इस तरीके से वो बोलेगा कि मैं वन ट्वेंटी एट को टेक केयर नहीं कर सकता और आपने इसे बाइट में फोर्सफुली किया, तो मैं यहाँ से घूम जाऊँगा यहाँ पर, तो अब मेरे पास रिजल्ट आएगा माइनस वन ट्वेंटी एट, राइट, क्योंकि सिर्फ एक का ही डिफरेंस था तो इसलिए माइनस वन ट्वेंटी एट। अगर यहाँ होता वन ट्वेंटी नाइन तो मेरे पास माइनस वन ट्वेंटी एट से माइनस वन ट्वेंटी सेवन पे जाता तो आउटपुट आता माइनस वन ट्वेंटी सेवन। तो अगर ये होता वन थर्टी तो इसका मतलब minus one twenty eight, minus one twenty seven, फिर माइनस वन ट्वेंटी सिक्स, इस तरीके से आउटपुट देता हमें, राइट। तो इससे हमें समझ में आया कि हम इसे कास्ट कर सकते हैं, लेकिन उससे वैल्यू क्या होगी। इससे स्टिल ये समझ आ रहा है कि कोई गार्बेज वैल्यू नहीं रख रहा अभी भी, राइट। तो अगर मैंने यहाँ जाकर इसे वन थर्टी कर दिया तो हमारे पास जो z का आउटपुट आना चाहिए वो आना चाहिए माइनस वन ट्वेंटी सिक्स। तो इसके वापस यहाँ आते हैं और यहाँ से हम इसे रन का बटन भी प्रेस कर सकते हैं, तो रन का बटन प्रेस किया और यहाँ से हमारे पास ये आउटपुट दे देगा। तो एक बार मैं इसे रन कर देता हूँ। आई थिंक ये है ना, ये मुझे कुछ वार्निंग दे रहा है यहाँ पर, यहाँ एक बार चेक कर लेता हूँ। वो मेरे को उस कुछ वार्निंग्स दे रहा है, तो मैं इस वार्निंग्स को अभी के लिए इग्नोर करके यहाँ से रन कर देता हूँ। Primitives types dot java and java primitives types, और आप देख पा रहे हो माइनस वन ट्वेंटी सिक्स इसने रिजल्ट दे दिया है। तो हमें समझ में आया कि one byte of information preserve करने के लिए है हमारे पास। अब अगर मेरे को इससे बड़ी वैल्यू चाहिए तो मैं यूज़ कर सकता हूँ, that is the thing called short. मैं शॉर्ट यूज़ कर सकता हूँ और शॉर्ट में मैंने यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया सी इक्वल्स टू और यहाँ बड़ी वैल्यू स्टोर करके आ सकता हूँ, राइट। तो जो शॉर्ट है वो कहता है मैं टू बाइट ऑफ डेटा रख सकता हूँ। तो अगर मेरे को दो बाइट तक की रेंज का डेटा स्टोर करना है तो मैं इसे यूज़ करके आ सकता हूँ। और यहाँ से हम यहाँ से आए थे, यहाँ पर एक बार इसे हटाए थे और वापस पहुँच जाते हैं इस जगह। तो अगर मेरे को two byte of information store करनी है यहाँ पर, सो आई स्पेसिफाई कि यहाँ पर हम लिख रहे हैं शॉर्ट, शॉर्ट में जाकर बिकॉज ऑफ टू बाइट है तो टू बाइट का मतलब है sixteen bit, right, it is sixteen bit. और सिक्सटीन बिट का मतलब fifteen bit is for range, वो रेंज के लिए चली जाती है, and one bit is for, एक बिट जाती है हमारे पास प्लस और माइनस के लिए। फॉर्मूला वही बनता है minus two raise to power fifteen to two raise to power fifteen minus one. Minus one इसलिए हो रहा है बीच लास्ट में क्योंकि हम इसके बीच में जीरो भी आएगा, दैट्स वाई कम आएगा। तो यहाँ अगर हम इसे ओपन करें तो three two seven six eight, ये मेरे को याद है वैल्यू, इसलिए मैं लिख रहा हूँ two three two seven six seven. So this would be the range of short. अगर मेरे को इससे भी बड़ी रेंज पे जाना है तो मैं यूज़ कर सकता हूँ इसकी बजाय इंट को। So I can use a int here. तो हम पहुँच जाते हैं यहाँ से इंट की तरफ and we specify int f, और यहाँ पर हमने कोई वैल्यू स्पेसिफाई कर दी। तो मैं इंटीजर वैल्यू स्टोर कर सकता हूँ इसके अंदर, और उसकी जो रेंज है वो है फोर बाइट। इसका मतलब आप इंटरनली समझ सकते हो कि ये थर्टी टू बिट तक जा सकता है, जिसमें ये लगा सकता है फॉर्मूला टू की पावर थर्टी वन तक का, राइट, माइनस और पॉजिटिव के लिए भी, राइट। इसी तरीके से अगर मेरे को कोई वैल्यू रखनी है जो इससे भी ज़्यादा बड़ी हो तो मैं यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पर से लॉन्ग, और लॉन्ग के लिए गुड प्रैक्टिस है कि हम उसके लास्ट में एल लिख दिया करें, राइट। तो ये बन जाता है कि एल जो बता रहा है एल फॉर लॉन्ग है, लॉन्ग वैल्यू को डिनोट करने के लिए कैपिटल और स्मॉल दोनों लिखे जा सकते हैं। तो आप इसे एल ऐसे भी लिख सकते हो और कैपिटल एल भी लिख सकते हो। तो it is become a long literal. तो हम इसलिए वर्ड यूज कर रहे थे it is a long literal, ये हमारे पास आ गया, राइट। तो हमें समझ में आया कि लॉन्ग भी कैसे डिफाइन किया जाता है, और लॉन्ग की जो रेंज है which is of eight byte of data, तो फॉर्मूला बन जाएगा two raise to power sixty three. तो this is for non decimal. तो नॉन डेसिमल की कैटेगरी में हमारे पास बाइट, शॉर्ट और इंट और लॉन्ग, ये सब हमारे पास इसी कैटेगरी में आते हैं, राइट। अब अगर मेरे को कोई डेसिमल वैल्यू पे काम करना हो, I want to work on some decimal value, तो मैं यूज़ करता हूँ फ्लोट या डबल को। तो मैं फ्लोट या डबल को यूज़ कर सकता हूँ। और फ्लोट के लिए हमें, जैसे मैंने लिखा फ्लोट आर, और ऐसा करके मुझे इसके लास्ट में भी ऐसा एफ लगाना पड़ेगा। सो एफ और एफ फॉर फ्लोट लिटरल, ये किसके लिए यूज़ हो रहा है हमारे पास, फ्लोट के लिटरल के लिए। अब अगर मेरे को इससे बड़ी वैल्यू चाहिए तो I can use a double, क्योंकि इसमें डेसिमल वैल्यू तो इसके अंदर प्रिसीजन है मेरे पास, राइट, प्रिसीजन डॉट लगाने के बाद, तो इसका मतलब डबल का हाई प्रिसीजन है। डबल हमारे पास आठ बाइट के डेटा प्रिजर्व करता है, ये हमारे पास फोर बाइट की इंफॉर्मेशन स्टोर करता है, राइट। तो हमें समझ में आया कि अगर हमें डेसिमल वैल्यू पे जाना है, we have float and double.
इसके साथ साथ हमारे पास है कैर फॉर सिंगल कैरेक्टर। तो अगर मेरे को सिंगल कैरेक्टर स्टोर करना है और इसकी रेंज है टू बाइट और ये बोलता है मैं जो डेटा स्टोर कर सकता हूँ that is a unique code, universal character store कर सकता हूँ, हिंदी, इंग्लिश, जर्मन, स्पेनिश, किसी भी टाइप की वैल्यू में इसके अंदर प्रिजर्व करके आ सकता हूँ। तो अब अगर मैं जाकर यहाँ लिखता हूँ कैर डब्ल्यू ए, तो ये इसे भी स्टोर कर सकता है। और अगर मेरे पास कोई ऐसा कैरेक्टर भी है जो किसी और लैंग्वेज में लिखा है उससे भी मैं स्टोर करके आ सकता हूँ। So let's say if I just go here, मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर से if I type it, let's say मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया गूगल ट्रांसलेट, और गूगल ट्रांसलेट पे जाकर आई स्पेसिफाई हेयर हेलो, और इस हेलो को मैंने हिंदी में लिखा तो देखो ऐसे लिखा है, तो उसमें से मैंने ना को उठाया, पेस्ट मारा, तो ये इसे भी सपोर्ट करेगा, राइट। तो इसका मतलब अगर मेरे को किसी भी कैरेक्टर्स को स्टोर करना है या मैं उसका इक्विवेलेंट यूनिकोड भी कैरेक्टर स्टोर करके आ सकता हूँ, right. This is for character. अगर मेरे को इसी में एक और कैटेगरी देखनी है विच इज़ कॉल्ड बुलियन, तो अगर मेरे को कोई वैल्यू ट्रू या फॉल्स में प्रिजर्व करनी है तो मैं बुलियन यूज़ कर सकता हूँ। तो जो बुलियन है हमारे पास, जिसमें हम जैसे मैंने बोला अटेंडेंस ट्रू है या फॉल्स है, तो इसके लिए मैं इसे यूज़ करके आ सकता हूँ। और इसकी बिकॉज ट्रू जो कंसिडर किया जाता है जनरली वो कंसिडर किया जाता है ज़ीरो और फॉल्स कंसिडर किया जाता है, सॉरी उल्टा लिख दिया वन, और फॉल्स कंसिडर किया जाता है ज़ीरो। तो ये इसके लिए बोलता है कि इसकी जो रिप्रेजेंटेशन है इंटरनली वो न्यूमेरिक जैसी है, राइट, नॉन डेसिमल जैसी है। तो ये माइट भी मेमोरी में एक बाइट कंज्यूम कर सकता है, दो बाइट भी कंज्यूम कर सकता है, depend on OS to OS कि किस ओएस में इसको कैसे स्टोर करवाया गया इस वैल्यू को, बिकॉज ट्रू फॉल्स कंप्यूटर के पास नहीं है, उसके पास वन और जीरो है इसके लिए। So these all are called primitive types. ये सब हमारे पास Primitive Types हैं जो वैल्यू प्रिजर्व करने के लिए बनाए गए हैं।